जालो में हुए रचित हत्याकांड के मामले में पुलिस ने अब तक 9 अभ्युक्तों की ग्रफ्तारी की है जिसमें आज तक 4 अभ्युक्तों की ग्रफ्तारी की गई है जिन्होंने पूरे मामले में पढ़ियंत रचा था चारों अब्युक्तों को ग्रफ़तार कर चेल भीस जागया है आपको बता दे बिज्ञोर के कजबा जालों में स्योहरा निवासी रचित की दिन दाहड़े कोली मार कर हत्या कर दी गई थी दिन दाहड़े हुए हत्या कारण में इलाके में संसरी फैल गई थी महीं पुलिस ने मौके से इशारी के रहबर शहजाद आदी लोगों को दोड़ कर पकड़ लिया था जबकि मुख्य आरोपी आसिफ आपदी भी फरार हो गया था आसिफ आपदी पर पुलिस महानी देशक ने 50,000 के इनाम की खोशना की थी जिसके बाद पुलिस ने एक दिन पूर उसको ग्रफ़तार कर चेल भेज़ दिया था महीं मामले में पड़ेंत रचने वाले चार और अभ्युक्तों की ग्रफ़तारी की गई है जिसमें नाजिम आरिफ जौनी मतीनाथी को ग्रफ़तार कर लिया गया है बिजन और एस्पी डाक्टर द्रमबीर सिंग ने प्रेज़ वारता कर घटना का खुलासा करते हुई बताया कि सब यह अभ्युक्तों पर एनसे की कारवाई की जाएगी अब तक पुलिस ने अभ्युक्तों की ग्रफ़तारी की गई थे एक सो बीस बी में साथ तारी को नाजिम को गिरफ़तार किया गया था उसके बाद मुख अभ्युक्त आसिफ आबदी को गिरफ़तार करके जेल भजा गया घटना की साजिस करने वाले खरहंत्र करने वाले नाजिम की तरीके से जाने रितिक और मतीन को 120 वी में गिरफ्तार करके आज जेल भेजा जा रहा है अब तक इसमें पांच हत्या करने वाले, चार खड़ेंट करने वाले, 9 अभिक्तों की गिरफ्तारी हो चुकी है दो अभिक्त वाजिद और मतीन 120 वी मुल्जिम है, वाजिद और समीर इसकी विरफ्तारी की जानी है इस प्रकार से कुल 11 अभिक्त अभिक्त तक प्रकार में आए है इन नामित पांचो अभिक्तों में से आसिफ के खिलाफ आजे रेंज महदय की तरफ से 50,000 उपए तर इनाम था इन सभी अभिक्तों के खिलाफ नसे की कारवाई की जाएगी, हत्या का प्रमुख मोटिव घटना में पुरानी रंजिस, बर्चस्प, सुपरमेशी कायम करने के लिए सहजान और आसिफ आजने खरेंटर करके उसके नियर दियर जो दोस्त है जानियाद के साथ में मिल करके हत्या की घटना कारिद किया है